हेलो गाइज, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और हर रोज की तरह आज मैं फिर से एक नए टॉपिक पे video लेकर आ गया हूं, जो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, बहुत ही बेहतरीन video है। खास करके जो YouTubers लोग हैं, जो YouTube पे अपना video बनाते हैं, उन लोगों के लिए ये video बहुत ही खास होने वाला है। तो शुरू करने से पहले अपना परिचय, मैं हूं कुमार जीत और आप देख रहे हैं जेड प्लस टेक। फ्रेंड्स, इस video में मैं बताने वाला हूं कि जैसा कि आप लोग अगर video YouTube पर बनाते हैं और आपका कंटेंट कोई कॉपी करता है, जैसा कि आपने एक video बनाया और उस video को कॉपी करके कोई और आदमी अपने चैनल पे डाल लिया है, तो आप कैसे पता करेंगे? ये सारी चीजें आप लोगों को कैसे पता चलेगी कि हमारा कंटेंट भी कोई use कर रहा है बाहर? तो उसके लिए YouTube ने एक कम्युनिटी गाइडलाइन जारी किया है। आपका अगर चैनल मोनेटाइज हो चुका है तो मोनेटाइज होने के बाद आप copyright में जाएंगे, जो इस video में मैं दिखाने वाला हूं। तो वहां पे आपका कंटेंट जिसने जिसने जिस चैनल पे use किया है वो सारी चीजें आप लोगों को वहां पे दिख जाएंगी। अभी video जो मैं स्क्रीन पर चलूंगा तो वो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि क्या है। और उसमें आप लोगों को चैनल का नाम, चैनल का कितना आप उसने video डाला है तो उस video पे कितना व्यू आया है, कितने उस चैनल के सब्सक्राइबर हैं, उस चैनल कहाँ पे है, मतलब कि टॉपिक से वो डाला है, वो सारी कितना परसेंट आपका कंटेंट use किया है, यानी पूरा हंड्रेड परसेंट आपका video उठाकर डाल लिया है, ऑडियो उठाकर डाल लिया है, या क्या use किया है, या ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट, वो सब कुछ उसमें क्लियर आ जाता है। तो ये video जो है वो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये, ये बताते नहीं हैं, ये जानकारी नहीं देते हैं। तो इस पे आप क्या कर सकते हैं कि अगर किसी ने कंटेंट use किया है तो उसको आप copyright strike दे सकते हैं। आप लोगों को ये पता नहीं होगा या बहुत सारे लोगों को पता होगा, खास करके बिगिनर जो YouTubers पे हैं उनको पता नहीं होगा कि तीन strike के बाद किसी का भी चैनल delete हो जाता है YouTube से, वो चैनल दिखेगा नहीं। अगर तीन strike copyright strike अपने मार दिया तो वो नहीं दिखेगा। लेकिन आपका कंटेंट अगर दिया है तो, अगर आपका कंटेंट वो तीन अपने चैनल पे अपलोड किया है तो नहीं, अगर एक कंटेंट भी use किया है तो आप उसको strike दे सकते हैं, copyright strike दे सकते हैं। तो उसका हम video भी बनाएंगे कि copyright strike kaise देना है, लेकिन खास करके ये कंटेंट के बारे में हम इस video में जानेंगे कि कंटेंट कैसे है, कैसे strike, ये सारी चीजें डिटेल्स हम जानेंगे। तो चलिए हम लोग अभी बिना देर किए स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी फ़िलहाल मैं स्क्रीन पर आ चुका हूं और आप देख सकते हैं मेरा चैनल ऑलरेडी लॉगिन है, तो आप भी अपना लॉगिन करिए। Z plus tech, Z plus tech login करेंगे, उसके होम पेज पे जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं वाइट YouTube क्रिएटर करके आता है, YouTube स्टूडियो जो है, YouTube स्टूडियो में जाना है और यहाँ पे लेफ्ट साइड में जाएंगे तो यहाँ देखिए copyright दे रहा है। ये copyright जो दे रहा है उस copyright को क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि व्यू गाइडलाइंस दिया हुआ है। ये इसमें देख सकते हैं जैसा कि मैचेज है, removal request है, मैसेजेज है और हिडन का जो अचीव करके वो है। तो ये सब व्यू गाइडलाइन ये सब देख सकते हैं पूरा दिया हुआ है। ये अगर आप खोलेंगे तो यही वाला इंटरफेस आपको खुलेगा, ओपन होगा फर्स्ट टाइम अगर आप ओपन कर रहे हैं तो। तो मैचेज में जाएंगे जिसमें मैच मतलब इसमें कितने कंटेंट मैच है, इसको ओके करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये page keep control of your content. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कीप कंट्रोल जो दे रहा है ये पूरा गाइडलाइन दिया हुआ है कि आपको अगर गाइडलाइन को अगर कंट्रोल करेंगे तो किस तरह से आपको क्या-क्या प्रोसीजर है और YouTube उसको रिमूव कर देगा उस video को, वो पूरा डिटेल्स दे रहा है, पढ़ लीजिए आप प्रॉपर तरीके से। और नीचे भी दिया हुआ है, तो पूरा ये गाइडलाइन दिया हुआ है, समझाया हुआ है। इसको आपको एग्री एंड कंटिन्यू कर देना है। नीचे आप जाना है ग्रीन पे, पढ़ लीजिए अच्छे से, एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे तो ये वाला पेज आपका ओपन हो जाएगा। तो जहां पे आप देख सकते हैं कि तमाम वीडियोस जो है अलग-अलग चैनल पे रिलीज किया हुआ है, यानी मेरा कंटेंट किसी और चैनल पे भी डाला हुआ है, सब दे रहा है, लिस्ट दे रहा है। यहाँ पे जाएंगे तो डेट वाइज दे रहा है, व्यू दे रहा है, यहाँ पे चैनल का नाम दे रहा है और यहाँ पे आप जाएंगे तो वो कितने मिनट use किया है, ये सब पूरा डिटेल्स और उसका डिस्प्ले, फोटो वोटो सब दे रहा है, देख सकते हैं। और ये पूरी डिटेल्स दी हुई है जिसने कॉपी किया है। और यहाँ पे देख सकते हैं वॉच टाइम दिया हुआ है कि कितना परसेंट, जैसे ये 99% use किया है, ये 100% use किया है। तो इस तरह से अलग-अलग चैनल जो है वो मेरा कंटेंट use किया हुआ है। तो अभी एक कंटेंट को मैं क्लिक करता हूँ, उसको आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे एक सिलेक्ट किया और यहाँ से सिलेक्ट करके हमें रिक्वेस्ट removal पे जाना है। जैसे देख सकते हैं यहाँ रिक्वेस्ट removal करना है, इसको क्लिक करेंगे। हालांकि इसने use किया है तो ये को मैं समझा दे रहा हूँ। फिर ये वाला इंटरफेस ओपन होगा, ये इंटरफेस ओपन होगा तो इसमें पूरा जो डिटेल्स है वो प्रॉपर अच्छे तरीके से इसको फॉर्म फिलअप कर लेना है। ऊपर में देख सकते हैं my self लिखा हुआ है और उसके नीचे आएंगे तो नीचे में देख सकते हैं हमारे कंपनी का नाम मैं डाल रहा हूं जेड प्लस टेक। और यहाँ पे आएंगे तो ये कंट्री दे रहा है, तो कंट्री जिस कंट्री से आप बिलोंग करते हैं उस कंट्री का नाम डालना है। जैसा मैं इंडिया से हूँ तो मैं इंडिया सेलेक्ट कर रहा हूँ। ऊपर में लिखना है कि इस कंटेंट से आपका क्या रिलेशन है, तो मैं ऑनर हूँ इस कंटेंट का, या माई ओरिजिनल Contant ये लिख सकते हैं, जैसा कि मैं ऑनर लिख दे रहा हूँ। यहाँ पे आप लोगों को ये चीज़ें लिखनी है, आपकी मोबाइल नंबर जो है वो मोबाइल नंबर डालनी है। यहाँ ऑलरेडी मेल आईडी दी मेरा सिलेक्ट हो चुका है। और यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे सिटी मुंबई हम डाल दे रहे हैं। और यहाँ पे मेल आईडी अगर डालना है तो डाल सकते हैं, कोई अल्टरनेट मेल आईडी है और मैं नहीं डाल रहा हूँ। यहाँ पे आपको ऊपर में जाना है, ऊपर में आपका प्रॉपर एड्रेस डालना है, जिस एड्रेस पे आप रह रहे होंगे वो एड्रेस डालना है। यहाँ पे वही कंट्री जो मैं छोड़ दिया था वो कंट्री अभी डाल देता हूँ। और यहाँ पे आप जो पिन कोड है जहाँ से आप हैं वहाँ का पिन कोड डालना है, तो अभी फ़िलहाल मैं पिन कोड डाल देता हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं। और नीचे आएंगे तो इसमें ये दे रहा है कि सेवन डेज के लिए आप करना चाहते हैं या अभी तुरंत करना चाहते हैं। तो एक तो ये नोटिस भी दे सकते हैं उसको कि सेवन डेज का नोटिस में वो हटा ले, नहीं तो और यहाँ से नीचे आएंगे तो पूरा क्लिक कर देना है। और यहाँ से आप साइन करेंगे, मतलब अपना सिग्नेचर नाम जो है वो नाम डालिए और नाम डालने के बाद सबमिट कीजिए। आप ये सब फॉर्म फिलअप कर लिए, चेक करिए, सबमिट करिए। सबमिट जब आप करेंगे तो आपको यहाँ पे आ, देख सकते हैं कि वो removal में ऑलरेडी रिक्वेस्ट ले लिया है। वो kaise हम चेक करेंगे तो ये अभी हम जाकर उसको दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले ये देखिए सारे चैनल का आप डिटेल्स आ रहा है, उस सारे चैनल पे ऑलरेडी ये वीडियोस पड़े हुए हैं, तो एक एक करके आप उसको रिक्वेस्ट मार सकते हैं। और दूसरा आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे मैसेजेस है, चाहे रिक्वेस्ट दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए मैचिंग है। और यहाँ से जैसा कि हमने सारे प्रोसेस क्लियर कर लिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। ओके बाय, take care, जय हिंद।